अपने घर के स्वयनपाग घर के नजदीक में ऐसी ही एक बहुत अच्छी होशद है, तुल्सी जैसी ही, उसको मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था, खोरपड, एलोविरा, गवारपाथा, अद्बुट है, ये बहुत बहुत बीमारियों में काम आता है, आप इसको भी में लगा सकते हैं, बहुत आसान है इसका लगना, खोरपड का रस हमेशा इस्तेमाल किया जाता है, तो उसका पत्ता काटेंगे, पत्ता काटते ही रस निकलना शुरू हो जाता है, और उसको छील देंगे, तो और ज्यादा रस निकलता है, ये रस इकठा करके, आप इसको तरीके से उप्योग कर सकते हैं, सबसे बड़ा उप्योग इसका है डाइबिटीज में, जिनको भी शक्कर की बीमारी है, शुगर की बीमारी है, उनको ये खोरपड का रस इकठा करना, और चार पाट चमच सुबह ठाली पेट पीना, बहुत अधबुत काम करता है, दूसरा आप उनके लिए भी बोल सकते हैं, कि तीन चार चमच रोज सुबह इसको पीना, तीसरा ये खोरपड कारस उन सब के काम आता है, इनके शरीर में फोड़े बहुत होते हैं, फुनसियां बहुत होते हैं, अक्सर आपने देखा है कि गर्मियों के दिन में, कई छोटे बच्च है, खोड़ा जू मैंने कहा, इसमें कोर्पड का रस लगाएं, तो बहुत अधुत काम करता है, बाल आपके बहुत जड़ते हैं, बहुत ज़्यादा ठूपते हैं, समय से पहले आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा बाल ठूप रहे हैं, कारण आपके कुछ समझ म नहीं आ रहा, उसमें भी कोर्पड का रस बहुत अच्छा काम करता है, बालों में लगाईए, एक तास के लिए छोड़ दीजे, फिर बाल धोलीजे, एक हफ़ते में एक दिन भी अगर आपने लगाना शुरू किया, तो बाल टूपने आपके बन कर देगा, आपको ऐसा लिए कि कोर्पड का रस लगाएं, बाल एक्दम काले करते हैं, इसी कोर्पड के रस से शरीर के अंग का कोई भी हिस्सा जो सड़ गया है, बहुत खराब एक बीमारी है, जिसको अंग्रेजी में गैंग्रीन कहते हैं, गैंग्रीन, और ऐलोपैथी के किसी भी डॉक्टर के पास इसका कोई गाजी है, गैंग्रीन का अगर कोई भी बीमारी आ गया, तो अलोपैथी का डॉक्टर एक ही बात आपको बुलेगा कि शरीर का ये अंग काटके निकाल जो, ये सड़ा हुआ शरीर का अंग फिर से ठीक करने की ताकत दुनिया में जिस आउशत में हैं, तो अजबुत परणाम आजा है, इसी कोवर्पर्ट के रसका और अच्छा एक उपयोग है, जिनको भी रक्त का दूशन हो गया, रक्त का दूशन बहुत तरहका होता है, जैसे आपके रक्त में एसिविटी बढ़ दे, रक्त में अमलता बढ़ दे, और रक्त की अमलता बढ़न से क्या बीमारियां होती है, चर्म रोग सबसे जादा आते हैं, सुराइसिस नाम का एक चर्म रोग है, इजियोसिस नाम का एक चर्म रोग है, एक्जीमा नाम का एक चर्म रोग है, ये सारे के सारे चर्म रोग रक्त की अमलता बढ़ने से आते हैं, तो ऐसे किसी भी व्यक् और जल्बी ठीक कर देताए इसी कोर्पट के रस्से आपके शरीर का अंदर के कई लोग ठीक होते जैसे आपको अलसर है अलसर आप समझते हैं पेट में घाव हो गया अलसर है या पैप्टिक अलसर है इसको ठीक करने की ताकत कोर्पट के रस्में है तो जो अलसर के पेशेंट है जिनको अलसराइटिस है वो भी इस कोर्पट का इस्तेमाल कर सकते हैं ये एक कोर्पड मैंने इसका उप्योग करके देखा है कम से कम 53 बीमारियों में 53 डिसीज में इसके बहुत अच्छे रिजल्ट इसलिए आप अपने स्वेंपाग गड़ के नजदीक में एक गमले में जरूर इस कोर्पड को लगाते रखिए ये बहुत काम आता है और एक आखरी बीमारी इसके और बता देता हूँ बच्छों से लेकर बढ़ों तक कान में कभी भी दर्द हो जाया कितना भी तेज दर्द हो कान में आप कोर्पड की रस्की एक ठेम डाल दीजे कान में 5 मिनट में ही दर्द बन दर देगा पाची मिनट लगते हैं दर्द बंदो कई बार आपने देखा है बच्चों और बड़ों को एक बीमारी होती है कान में से लस निकलती है इस बीमारी में भी खोरपड का एक सेम कान में डाल दीजे तीन चार दिन सतक डालेंगे लस निकलना बंदो क्या है इसी कोर्पड का और कई जिगे उपयोग होता है आपके मुल से बहुत बास आती हैया विद उप्टे ही आपको ऐसा लगता है कि मूँसे बद्बु आ रहे हैं आप खोरपड की रसकों मूमें मालिश करें जुर मतलब मस्वनों पर मालिश करें उसके बाद कुली कर ली कि तो मुदसे बासाना करा अगर आपके मसूणसे खून आता है, पायरीया नाम का रोग ची कथ अकसर हमारे ढातों से खून आता है, मसूणसे खून आता है, तो खूर्पर्ट के रस को तो हलके हलके मालिश करिए तीन चार दिन के अंदर ही पाइरिया को ठीक करने की शक्ति इसमें अधुत है यह कोर्पट और यह कोर्पट सौभागिया दुरुबागे सबसे जादा भारत नहीं होता है के अगर स्वोर्पट का कोई बिजनिस करें तो एक ही साही में कोटिपती हो सकता है इसकोन और आधिया अमेरिका में एक हजार रुपर लीटर बिखता है, एक हजार रुपर लीटर, गाय के तूप से भी महगा, गाय का तूप बिखता है सो, दोसो, धाई सो रुपर लीटर, और ये इतना महगा क्यों बिखता है, क्योंकि दुनिया के दूसरे देशों में ये ज्यादा होता नहीं लेकिन इसकी डिमांड बहुत है, जितनी भी कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्रीज हैं, कॉस्मेटिक्स के सामान बनने वाली कमपनिया, सबको ये चाहिए, अमेरिका और यूरोप में सबसे जादा इसकी बांग है, लेकिन वहाँ उपन हो नहीं पाता जादा, जादा ये भारत में होता है, तो अगर आप वास खोड़ा खेत है, खेती है, तो किनारे किनारे खोर पर लगा दी जे, इसको पानी नहीं देना पड़ता, इसको खत नहीं देना पड़ता, कुछ नहीं देना पड़ता, ये अपने से ही बढ़ता रहता है, काटते जाईए, रस निकालते जाईए बाटली में भरके आप सीधे एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं बारत के बजार में भी बेच सकते हैं बहुत बड़ा बिजनिस है और ऐसा बिजनिस है जिसमें घाटा कुछ नहीं होने वाला मुनाफा ही मुनाफा ही इसके दो फाइदे होते हैं अगर शेट के चारो तरफ आप ये खोरपड लगा दें चारो बादू में तो उस उस पूरे शेट में कोई भी जन्तु नहीं आता तो जन्तु ना तक औशदी की जरूरत नहीं और खोरपड बड़ा होने के बाद हजार रुपए लीदर का भाव दे देता है इसको आप रस के रूपना भी बेच सकते हैं डायरिक भी बेच सकते हैं जी रस कैसे निकलता है इसका रस निकालने के लिए बहुत छोटी सी मशीन आती है वो मशीन आप अपने घर लगा सकते हैं मशीन से रस निकल सकता है और मशीन नहीं लगाना हो तो हाट से भी रस निकला निकालने का तरीका मैंने बता है इसका पत्ता कातना फिर उसको चाफू से छीलना फिर छोटे-छोटे पीस उसके करना और उसको इसमेश करके रस निकलाता है जी मिक्सर में निकलाता है क्रशर आता है इसका एक उसमें भी निकलाता है मिक्सर में भी निकला तो इसको आप जर काटे को हुए इसके पत्ति काटे रहते हैं चोटे छोटे काटे रहते हैं इसके का लिप एगा वर्षभी। घृ। इसका डुप जैसे इस बरस कोई इक जैस्टer है क्यों में उखिणा दैसे हो रस कभी भरण की तसक क्वी ख्राब उत्माहिं परियास्तु